गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आज इस video me हम लोग डिस्कशन करेंगे फाइलम प्लेटीहेलमिन्थीज और इससे रिलेटेड दो जीनस जो बहुत इंपॉर्टेंट है, that is Fasciola और टीनिया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं video को। और ये जो क्वेश्चंस हैं ये Previous years के क्वेश्चंस लिए गए हैं जो कि इम्पोर्टेंट है बहुत ही ज़्यादा एग्जाम के लिए। तो चलिए प्रैक्टिस करते हैं साथ में। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट दिया गया है, match list first with list second and select the correct answer using the code codes given below the list. तो यहाँ पे दो लिस्ट दिए हुए हैं। पहले वाले लिस्ट में कुछ जो है डिजीजेस हैं और सेकेंड वाले में उनके वैक्टर्स हैं। तो डिजीजेस के क्रम में पहला है डेंगू फीवर। तो डेंगू के लिए ऑप्शन यहाँ पे लिस्ट सेकेंड के जो फोर वाला है, जो सेकेंड वाला एडीज एजिप्टी वो है उससे मैचिंग। एलिम्फेटिएसिस के लिए क्यूलेक्स फैटिंग्स, काला आजार जो है फ्लियोबॉटमस और स्लीपिंग सिकनेस के लिए ग्लोसिना। तो इसका जो ऑप्शन नंबर बी होगा that will be right answer. Next question, schistosoma is commonly called, schistosoma को बोलते हैं ब्लड फ्लूक बोलते हैं। Which one of the following shows the phenomena of autotomy? तो प्लेनेरिया में रीजनरेशन होता है, इसलिए प्लेनेरिया जो है ऑटोटोमी का फिनोमेना रिप्रेजेंट करता है। Which one of the feature is not seen in turbellarians? कौन सा फीचर नहीं होता? तो सी राउंडेड बॉडी निमेटोड्स में होते हैं, यहाँ पर नहीं होते। Alimentary canal is absent in, कहाँ पे एलिमेंट्री कैनाल नहीं है? तो सिस्टोडा में नहीं है। सिस्टोडा के मेंबर्स जो होते हैं वो बॉडी वॉल से ही फूड मटेरियल्स को डिफ्यूज़ कर लेते हैं। Which one of the following is correctly match? कौन करेक्टली मैच कर रहा है? तो टीनिया जो है ट्रिमेटोडा का सदस्य नहीं है, इकाइनोकोकस भी नहीं है ट्रेबेलिया का, सिस्टोमा जो है वो ट्रिमेटोडा का मेंबर है। तो C will be right answer. Next, which of this is a character of Platyhelminthes? कौन सा कैरेक्टर है प्लेटीहेलमिन्थीज का? तो रेडियल सिमेट्री नहीं है यहाँ पर, ट्रिप्लोब्लास्टिक है, मेटामेरिक सेगमेंटेशन भी नहीं है, ऑल द दिस नहीं होगा यहाँ पर। तो triploblastic will be right answer. Flame cells वाला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये फाइलम प्लेटीहेलमिन्थीज का एक यूनिक सेल है जो उत्सर्जन यानी कि एक्सक्रीशन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो क्वेश्चन है flame cells are main excretory structures, किस फाइलम का मेन एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर है? तो फाइलम प्लेटीहेलमिन्थीज। इस क्वेश्चन से रिलेटेड हम यहाँ पर डिस्कशन करेंगे कि आ, कुछ जो है मेंबर्स हैं यहाँ पे फ्लेम सेल्स और बहुत सारे एक्सक्रीटरी सेल्स से लेकर, तो इसके लिए जो है एस्केहेलमिन्थीज में रेनेट सेल्स होते हैं। नेफ्रिडिया में देखा, नेफ्रिडिया को देखा गया है एनालिडा के केस में। केवर ऑर्गन जो है मोलस्का यूनियो में, मैल्पीगियन सेल्स इंसेक्ट्स ऑर्थोपॉड्स में, कॉक्सल ग्लैंड जो होता है क्रस्टेशियन प्रॉन में, नेफ्रिडिया जो है वो केचुआ यानी कि फेरेटिमा पोस्टुमा अर्थवॉर्म में देखा जाता है। Mesodermal tissue filling up the space between various organ in the flatworm. Flatworm में वो ऑर्गन्स में फिलिंग करने के लिए पैरेन्काइमा टिश्यू जो होता है वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है।
Absence of anus in in platworm flat worms is a, तो ये क्या है जो एनस का एब्सेंट होना, तो स्पेशलाइजेशन कहा जाता है इस फेनोमेना को। The tapeworm absorb food through, tapeworm food को कैसे एब्जॉर्ब करता है, तो जनरल जो बॉडी सरफेस होता है उससे ये एब्जॉर्ब करता है। ये क्वेश्चंस बार बार रिपीटेड होते हैं। फिर से फ्लेम सेल्स वाला क्वेश्चन, फ्लेम सेल्स क्या है, एक्सक्रीटरी सेल्स हैं। Next, in which parasitic class the snail is definitely one of the intermediate host. इसमें से इंटरमीडिएट होस्ट जो होते हैं किस क्लास में होते हैं, तो इंटरमीडिएट क्लास के लिए यहाँ पे डी वाला ट्रिमेटोडा जो होगा वो राइट आंसर होगा। Next question, which of the following statement is correct about shell gland. तो शेल ग्लैंड के लिए कौन सा करेक्ट होगा, तो सभी ऑप्शंस पढ़ने के बाद जो डी वाला है all the above, shell gland सभी से रिलेटेड है, Faciola हेपेटिका से भी, रीनल ऑर्गन से भी, क्रस्टेशिया और मोलस्कन से भी रिलेटेड हैं। Next question, flame cells are associated, flame cells वाला बार बार क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, इस पर ज़्यादा ध्यान देना है, तो एक्सक्रीशन से रिलेटेड है। Next, the reason for the mesquite pork flesh is the, क्या रीजन है मेस्की पॉर्क फ्लैश खाने का, तो यहाँ पे बी वाला option presence of cysticercus larva, तो सिस्टी सर्कस के प्रेजेंट होने की वजह से यहाँ मेजल्स होने का खतरा होता है। इसके बाद जो है इसी सेक्शन में यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन दिखाया गया है, यहीं पे नेक्स्ट पार्ट है Faciola और Taenia का। तो, अ, क्वेश्चन है which of the following parasites has no intermediate, किसमें इंटरमीडिएट होस्ट कोई नहीं है, तो टेपवॉर्म में है, लिवर फ्लूक में भी है, मलेरिया में भी है, एस्केरिस में कोई नहीं है। एस्केरिस जो है वो मोनोजेनेटिक होता है। Faciola हेपेटिका ऑकर्स इन कहाँ होता है, तो लीवर ऑफ शिप में इसकी अकरेंसी होती है। The function of Laurer's canal in Fasciola hepatica, तो लॉरर कैनाल जो है जब आपको ये पर्टिकुलर टॉपिक Faciola हेपेटिका का पढ़ाया जा रहा था तो वहाँ बताया गया था कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बार बार रिपीट होता है, तो ये किससे रिलेटेड है, act as copulatory passage. Next, Taenia takes food through, तो बॉडी वॉल होगा, यहाँ पे शकर्स में कंफ्यूज नहीं होना है। What is the function of Laurer's canal in Fasciola hepatica, तो फिर से क्वेश्चन रिपीटेड है, तो एक्ट एज सी वाला ऑप्शन सही होगा। Which larval stage is absent in the life cycle of schistosoma, कौन सा नहीं होता सिस्टोमा के लाइफ साइकिल में, तो रेडिया नहीं होता है। Which of this is not a larva of Fasciola hepatica, कौन सा नहीं है, तो हेक्साकेंथ जो है वो जो है टेपवर्म का लार्वा है, Fasciola का लार्वा नहीं है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है यहाँ पे इसी सीक्वेंस में, Taenia saginata differ from Taenia solium. Taenia saginata जो है उसको जो है, अ, वो काऊ के जो है बीफ में देखा गया है और जो टीनिया सोलियम है वो पिग में होता है। तो इसी वजह से यहाँ पे जो क्वेश्चन दिखाए गए हैं, तो इस क्वेश्चन में कुछ इस तरह के यहाँ पे डिफरेंस दिखाया गया है तीनों में। एक तरफ है प्रॉपर्टीज़ हैं, टीनिया सोलियम है, टीनिया सेनेजेटा है। तो इसके लिए जो क्वेश्चन राइट होगा, रोस्टेलम नहीं होता टीनिया सेनेजेटा में। तो जो जनरल नेम है पोर्क टेपवर्म है टीनिया सोलियम का और टीनिया सेनेजेटा का बीफ टेपवर्म है। होस्ट दोनों के ह्यूमन बींग्स हैं। इंटरमीडिएट होस्ट जो है टीनिया सोलियम का पिग है और टीनिया सेनेजाटा का जो है सेजिनाटा का काउ या अदर कैटल्स हैं। दोनों से जो डिजीजेस होते हैं टेनिएशिस और सिस्टोसरकोसिस होता है टीनिया सोलियम से, और यहाँ पे केवल टेनियासिस होता है। तो इस क्वेश्चन के लिए जो है जो राइट आंसर होगा, तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा इसके लिए, इसके लिए जो राइट आंसर होगा रोस्टेलम नहीं होता है टीनिया सेजिनाटा में। Next, Taenia takes its food only through, तो बॉडी वॉल, ये बार बार क्वेश्चन रिपीटेड है। ब्लेडर वॉर्म लार्वा किसका है? तो टीनिया सोलियम का है। In Fasciola hepatica the secretion of Mehlis gland is related to, तो क्या काम है मेहलिस ग्लैंड का? तो लिब्रिकेट करता है यूट्रस को, हार्ड करता है कैप्सूल को, एक्टिवेट करता है स्पर्म को। तो ये सभी do all the above work, सभी वर्क जो ऊपर दिए हुए हैं ये सभी का काम करता है। नेक्स्ट, ऑस्मोट्रॉफी क्या है, ये किससे रिलेटेड है? तो जो टीनिया में देखा गया है कि बॉडी वॉल से फूड मटेरियल्स एब्जॉर्ब होते हैं, एंडोपैरासाइट का ये काम करता है। तो इस तरह के फूड जो है फीडिंग मैकेनिज्म को जो है ऑस्मोट्रॉफी कहा जाता है। Next, apolysis is the process of, apolysis किसका प्रोसेस है? तो इसके लिए सी वाला ऑप्शन सही होगा, separation of gravid proglottids from the main body. तो जब हम लोगों ने फिगर टीनिया सोलियम का देखा था तो वहाँ पे जो प्रोग्लॉटिस दो तरह तीन तरह के ग्लॉटिस का स्ट्रक्चर दिखाया गया था, एक इमेच्योर, मैच्योर और लास्ट वाला ग्रेविड प्रोग्लॉटिस। तो ग्रेविड जो प्रोग्लॉटिस है उस प्रोसेस को बोलते हैं एपोलाइसिस बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन गिव देना है आपको, यहाँ पे सीक्वेंस लगाने हैं सभी लार्वल फॉर्म के। तो लार्वल फॉर्म का जो स्टेज है तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी दिखाया गया है कि क्या Faciola हेपेटिका में क्या लार्वल का सीक्वेंस होता है। तो मेरासीडियम पहले, स्पोरोसिस्ट, रेडिया, सर्केरिया और मेटासर्केरिया। इसके लिए ऑप्शन नंबर सी जो होगा that will be right answer. Bladder worm is a larva of, किसका लार्वा है? तो टीनिया का लार्वा है bladder worm. Next, the process of detachment of mature proglottis from the body of tape worm, इस प्रोसेस को क्या कहा जाता है? जो बॉडी का डिटैचमेंट होता है मैच्योर का, तो एपोलाइसिस कहा जाता है। ग्रेविड के केस में एपोलाइसिस इस प्रोसेस को कहा जाता है। नेक्स्ट, Which of the following infect the snail in the life cycle of Fasciola? तो कौन सा Fasciola के लाइफ साइकिल में स्नेल को इन्फेक्ट करता है? तो सी मिरासीडियम लार्वा जो है वो स्नेल को इन्फेक्ट करता है। Next question, the term acetabulum is associated with, किससे रिलेटेड है? तो Fasciola हेपेटिका से भी रिलेटेड है और ये जो है पेल्विक गर्डल से भी रिलेटेड है, यानी कि ये दोनों पेल्विक गर्डल और Fasciola हेपेटिका दोनों के लिए एसिटाबुलम जो है वो इम्पोर्टेंट है, दोनों जगह ही ये प्रेजेंट होता है। Bladder worm is a, bladder worm क्या होता है? तो बी होगा लार्वा है किसका? टीनिया का। Mehlis gland in liver fluke help in, किसमें हेल्प करता है? तो रिप्रोडक्शन के टाइम जो है ये अपना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो it is related to reproduction. Bladder worm is the larva of, किसका लार्वा है? फिर से टेप वॉर्म का लार्वा है। Apolysis in the process of, apolysis क्या है? तो सी वाला ऑप्शन सही होगा, separation of gravid proglottids from the main body. The reason for the misty fog flesh in the presence of, किसकी वजह से मिस्टी फॉग फ्लैश जो होता है वो आ, सही नहीं होता है? और तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा इसका जो presence of cysticercus larva. Next, Mehlis gland is found in, तो किस में पाया जाता है? Fasciola में पाया जाता है। हेक्साकेंथ लार्वा कहाँ पाया जाता है? टीनिया सोलियम में पाया जाता है। Allogenesis is the type of alteration of generation found in, ये एलोजेनेसिस कहाँ प्रेजेंट होता है? तो ये भी this is also found in case of liver fluke. Question number 330, Taenia takes food through, फिर से body wall. Number of excretory pore in Fasciola is are, कितने होते हैं एक्सक्रीटरी पोर? तो इसके लिए एक ही एक्सक्रीटरी पोर को दिखाया गया है Fasciola के केस में। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है Fasciola से related, osmotrophy found in, osmotrophy का प्रोसेस कहाँ होता है? तो टीनिया में होता है। Free swimming ciliated larva stage of liver fluke, जो फ्री स्विमिंग लार्वा है तो मिरासीडियम ही है, सीलिया युक्त है और ये तैरने में हेल्प करता है। Stage of the life cycle of liver fluke which infect the primary host, primary host को कौन इन्फेक्ट करता है? तो मिरासीडियम लार्वा जो है वो इन्फेक्ट करता है स्नेल को। तो the intermediate host in the life cycle of Fasciola hepatica क्या होगा इंटरमीडिएट होस्ट? तो स्नेल है और प्राइमरी होस्ट जो है वो है sheep. In which one of the following is anus absent, किसमें एनस एब्सेंट होता है? तो फ्लैट वॉर्म्स में एनस नहीं होते हैं। The type of respiration found in Taenia solium, तो कैसा रेस्पिरेशन होता है? एन एरोबिक टाइप का रेस्पिरेशन होता है, वहाँ पे ऑक्सीजन नहीं होता है, तो रेस्पिरेशन का जो प्रोसेस है एन एरोबिक टाइप का रेस्पिरेशन देखा जाता है। हेक्साकेंथ लार्वा किसका लार्वा है? तो टेप वॉर्म के केस में हेक्साकेंथ फेमस है। तो यहाँ तरह तरह के लार्वा दिखाए गए हैं, कुछ और ऑर्गेनिज्म में फीता कृमि यानी टेपवर्म में हेक्साकेंथ, लिवर फ्लूक में रेडिया लार्वा, एस्केरिस में रेब्डिटिफॉर्म लार्वा, फाइलेरियल वॉर्म के लिए माइक्रोफाइलेरियस लार्वा फेमस है। ये लार्वा वाले क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। The shedding of of gravid proglottids in Taenia is called, shedding को क्या कहते हैं ग्रेविड प्रोग्लॉटिस में? तो एपोलाइसिस इस प्रोसेस को कहा जाता है। Digestive system is not found, किसमें डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं है? तो टीनिया में कोई भी डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं है, बॉडी वॉल से ही फूड डिफ्यूज होता है। Next, apolysis the process of, तो यहाँ पे इसके लिए सी वाला ऑप्शन ही बेस्ट है, separation of gravid proglottids from the main body. Osmotrophy is found in, osmotrophy कहाँ होगा? ये क्वेश्चन बार बार रिपीटेड है, तो टीनिया सोलियम में होता है। Detachment of gravid proglottids in the tapeworm is called, detachment को क्या कहते हैं टेपवर्म के केस में? तो सी वाला ऑप्शन ही ज़्यादा बेटर है, यहाँ पे एपोलाइसिस कहा जाता है। The adult tapeworm derives nourishment by the, तो एडल्ट टेपवर्म जो है वो नरिशमेंट कहाँ से प्रोवाइड करता है? तो इसके लिए जो राइट आंसर होगा, इसके लिए पहले ऑप्शंस देख लेते हैं। Absorbing the host digested food through body wall, तो यहाँ फिर से बॉडी वॉल से ही जो एडल्ट होते हैं वो फूड को एब्जॉर्ब करते हैं। In which one of the following is the anus absent, इसमें से किसमें एनस नहीं होता? तो फ्लैट वॉर्म्स में कोई एनस नहीं होते हैं। क्वेश्चन नंबर 347 बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Which one of the following set includes all hermaphrodite animals, इसमें हर्माफ्रोडाइट का कौन सा सेट है जो हर्माफ्रोडाइट है? एस्केरिस, हाइड्रा, अर्थवॉर्म नहीं होगा क्योंकि एस्केरिस में दोनों डाइसियस फॉर्म में होते हैं। हाइड्रा, लोकस्ट एंड लीच यहाँ पर भी नहीं होगा। टेपवर्म, टोड और स्टार फिश टोड में नहीं होते हैं। तो लीच, हाइड्रा और टेपवर्म, तो ये लास्ट वाला option that will be right answer. Leech, hydra और टेपवर्म में मोनोसियस या हर्माफ्रोडाइट पाया जाता है। हर्माफ्रोडाइट द एनिमल जिसपे दोनों ही सेक्सेस प्रेजेंट होते हैं, सब सेक्सेस यहाँ पे सेपरेट नहीं होते हैं। So friends, this is all about the previous questions of phylum Platyhelminthes and Fasciola Taenia. So, uh, please इसको बार-बार प्रैक्टिस करिए और, uh, नेक्स्ट video में हम लोग नेक्स्ट फाइलम के, uh, क्वेश्चंस को लेकर आएंगे। तब तक के लिए ओके बाय और बहुत-बहुत धन्यवाद।